Today, as the last part of modal auxiliaries, I am before you with <coughs> the last some modal auxiliaries. कुछ जो लास्ट ही कुछ और Modal Auxiliaries हैं जिनका यूज आप करते हैं, उसको लेकर के मैं आपके सामने हूँ। इसके पहले हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा है शैल विल का, वुड शुड का। इसके बाद सेकेंड पार्ट में हमने मे, माइट, कैन, कुड और मस्ट का यूज पढ़ा है। और ये लास्ट पार्ट है जिसमें आपको ought to, used to, need, needn't, dare, dare not, has, have, has to, have to, had to का और will oblique shall have to का यूज आपको पढ़ना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Ought to का। Ought to क्या शो करता है? Ought to शो करता है सोशल और मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी। सोशल और मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ये क्या होता है कि हमें कोई काम करना चाहिए, अगर ये सोशली या मॉरली, सामाजिक या नैतिक रूप से सही है तो उसके लिए Ought to का हम यूज़ करते हैं। नैतिक रूप से सही है या गलत है उसके लिए हम Ought to का प्रयोग करते हैं। और हम मस्ट से ज़्यादा और ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट अगर हमको कोई आ, बताना होता है, कोई चीज़ बतानी होती है तो उसमें भी Ought to का प्रयोग हम कर सकते हैं। तो बेसिकली क्या है कि Ought to का प्रयोग हम सोशली या और मॉरली जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके लिए करते हैं। जैसे we ought to obey our parents. देखिए, we must obey our parents, we ought to obey our parents, दोनों में क्या फ़र्क है? मस्ट मतलब जरूर करना चाहिए, उसमें दंडात्मक प्राविधान है। यहाँ पर क्या है कि आपको दंडात्मक प्राविधान नहीं कहे जा रहे हैं, यहाँ पर आपकी ये नैतिक जिम्मेदारी है कि आप अपने पेरेंट्स की बात को मानें। ये सामाजिक रूप से, नैतिक रूप से we ought to, ought to be faithful to our nation. हमें अपने नेशन के प्रति वफादार होना चाहिए। तो we ought to be faithful to our nation, हमें अपने देश के प्रति फेथफुल होना चाहिए, ये हमने ये बताया है। तो ये सामाजिक और नैतिक रूप से जो चीज़ें हैं उनको बताने के लिए ऑट का प्रयोग, Ought to का प्रयोग करते हैं। ऑट के साथ टू का जरूर यूज होता है, ये ध्यान रखिएगा, केवल ऑट नहीं है। फिर हम बात करते हैं यूज टू के बारे में। यूज टू का प्रयोग हम कहाँ करते हैं? कोई पास्ट की हैबिट, पास्ट की हैबिट, या आप देखते हैं कोई पास्ट में रिपीटेड एक्शन हो रहा हो, पास्ट के रिपीटेड एक्शन के लिए, पास्ट में कोई बार बार कोई काम हुआ हो, उसके लिए भी Used to का हम प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ भी टू का प्रयोग करते हैं, Used to, और ये पास्ट में यूज होता है। जैसे my grandfather used to play with me, मेरे दादाजी मेरे साथ खेला करते थे। Used to, मेरे दादाजी मेरे साथ खेला करते थे, ये उनकी, उनकी आदत है, आदत थी, या एक रिपीटेड एक्शन, खेलने का जो काम होता था बार-बार होता था। जैसे ये भी कह सकते हैं he used to go to temple daily. तो used to go to temple daily मतलब वो अक्सर बार-बार मंदिर जाया करते थे। तो दोनों चीज़ें, दोनों इस तरह की चीज़ें Used to का हम प्रयोग करते हैं तो होती है, यानी पास्ट हैबिट भी, और दूसरी चीज़ क्या है, रिपीटेड एक्शन पास्ट की जो चीज़ें हैं उसके लिए भी हम यहाँ पर Used to का प्रयोग करते हैं। इसके साथ भी Used to, केवल यूज्ड नहीं, Used to का प्रयोग हम करते हैं, इसको ध्यान देना है। अब हम बात करते हैं नीड और Need not के। देखिए नीड का मतलब क्या होता है, नेसेसिटी, आवश्यकता का होना, या Need not मतलब आवश्यकता का नहीं होना। यहाँ नीड का हम देखेंगे कि अगर एज ए मॉडल इसका प्रयोग कर रहे हैं तो नीड और Need not का यूज़ इंट्रोगेटिव और निगेटिव सेंटेंसेस में ही करते हैं। अदरवाइज नीड का प्रयोग जो है as a verb, as a main verb आप कर सकते हैं, एज ए Modal Auxiliaries करने की जरूरत नहीं होती है। तो जैसे आवश्यकता है या नहीं है इसकी बात, जैसे हम कहें कि Need I accompany me, accompany you, need I accompany you, क्या मैं आपके साथ चलूं? अकॉम्पनी मतलब साथ चलना, तो Need I accompany you, क्या हमें आपके साथ चलना चाहिए, चलना ज़रूरी है? तो जवाब आता है no you need not, no you need. तो आपको ध्यान दे, वो कह रहे हैं नहीं नहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप कर सकते हैं। Need I help you, तो उसका आंसर है नो you needn't. तो इस तरह का सेंटेंस, यानी कि आपको ये देखिए कि मॉडल का जब हम यूज़ कर रहे हैं नीड और नीडंट का, तो इंट्रोगेटिव और निगेटिव सेंटेंसेस में यूज़ कर रहे हैं, और इसका मतलब यही है कि आवश्यकता का होना या ना होना इन दोनों केसेस में ही होता है। अब हम बात करते हैं Dare और Dare not का। ये क्या Dare और Dare not का मतलब क्या है? Dare मतलब साहस करना। अगर साहस करना किसी चीज़ के लिए साहस करना या साहस, Dare not मतलब साहस न करना, तो डे यहाँ पर हम यूज़ फिर उसी तरह से जैसे नीड का हमने यूज़ किया है कि नीड का यूज़, नीडंट का यूज़ हमने इंट्रोगेटिव और निगेटिव में किया है, इस तरह से Dare का प्रयोग भी हम इंट्रोगेटिव और निगेटिव में ही करते हैं। जैसे how dare you call me stupid, stupid, how dare you call me stupid, तुम्हारी साहस कैसे हुई मुझे मूर्ख कहने की। How dare you call me names, मुझे गाली देने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। How dare you stand before me, तुम्हें हमारे सामने खड़े होने की कैसी हिम्मत पड़ गई। How dare you ask such a question, इस तरह के क्वेश्चन पूछने की हिम्मत कैसे आपको पड़ गई। तो इस तरह की कोई भी चीज़ आएगी तो वहाँ पर यहाँ Dare का यूज जैसे हम कर रहे हैं वहाँ पर हम करेंगे, ठीक है। और इसका मतलब है साहस का होना, और ये आपका Modal Auxiliaries का है। और अगर हम इसका जवाब देते हैं तो हम कह सकते हैं ही Dare not या I dare not face him, मतलब उनकी, उनका सामना करने की हिम्मत हमारे पास नहीं है। अब देखिए आप एक चीज़ और कि ही आई के साथ भी Dare का यूज़ किया गया है और ही के साथ भी Dare का यूज़ किया गया है, डेयर्स नहीं यूज़ किया गया। अगर डेयर्स का यूज़ करते हैं ही के साथ तो इसका मतलब कि आपने उसको कर लिया है क्या, उसको एज ए मेन वर्ब आप यूज़ करते हैं, तो इस तरह से यूज नहीं करना, ठीक है।
अब has to, have to, had to, ये क्या है? Has to या Have to या Has to, इसके साथ ये Modal Auxiliaries है। ऐसे आपको पता है कि हैज़ या हैव या हैड आता है तो ये तो auxiliary में आता है, उसका मतलब अगर मेन वर्ब के रूप में लेंगे तो उसको रखना, हैज़ या है मतलब रखना, प्रेजेंट में यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर अगर इसको मॉडल के रूप में हम लेते हैं Has to को, Have to को और Had to को, तो ये किसी न किसी तरह की मजबूरी, कोई बहुत कोई आवश्यक चीज़ को करने के लिए दबाव, मजबूरी या कोई इस तरह की ऑब्लिगेशन, अनिवार्यता, इसको शो करता है। ये तीनों, या अभी आप इसको भी कह लें कि ये चार पाँच भी, पाँच, एक, एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पांचों जो है किसी मजबूरी को, किसी अनिवार्यता को व्यक्त करने के लिए आता है। ठीक है, तो अब देखेंगे कि जैसे Has to का प्रयोग हम कहाँ करेंगे। Has to को, हैज़ तो सिंगुलर है तो और प्रेजेंट टेंस का है, तो सिंगुलर जो टेंस है या सिंगुलर सब्जेक्ट है और प्रेजेंट टेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्रेजेंट टेंस में आप यूज करते हैं Has to का, यानी सिंगुलर और प्रेजेंट। ये क्या है? Have to, ये, ये भी प्रेजेंट है, ठीक है, और सिंगुलर नहीं प्लूरल। और Had to क्या है? ये पास्ट है और ये सिंगुलर या प्लूरल दोनों के साथ है। ठीक है, Will Shall क्या है? Will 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 have to अगर लगाना है, Will have to ये लगाना है तो आपको आई और वी छोड़ करके शैल का यूज आई और वी के साथ करते हैं। तो Shall Have to का प्रयोग जो है आई और वी के साथ फ्यूचर टेंस के लिए किया जाएगा और विल का प्रयोग बाकी सबके साथ जो है फ्यूचर टेंस के लिए किया जाता है। तो ये दो नीचे के जो हैं वो फ्यूचर टेंसेस को शो करेंगे और ये Has to Have to present को शो करेंगे और Had to जो है पास्ट को शो करेगा। ठीक है, और ये सारे के सारे जो है मजबूरी को व्यक्त करेंगे, किसी चीज़ की अनिवार्य अनिवार्यता को व्यक्त करेंगे कि हाँ ये करना अनिवार्य है, इसको व्यक्त करने के लिए आता है। जैसे सेंटेंस है I have to go to school daily, ऐसे सेंटेंस है। I have to, मुझे जाना होता है, मुझे जाना पड़ता है। अब देखिए ये दो चीज़ें हो सकती हैं, एक तो अनिवार्यता है कि हमें स्कूल डेली जाना है, अगर आप नहीं जाते हैं तो फिर आपके आ, कम अटेंडेंस में शॉर्टेज ऑफ अटेंडेंस शो करके आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। तो एक तो ये, दूसरा ये है कि कुछ बच्चों के लिए और वही कहते भाई स्कूल नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन क्या करें, मजबूरी है कि स्कूल जाना पड़ता है। तो मजबूरी है या अनिवार्यता है, इस तरह की कोई चीज़ आती है तो मुझे जाना होता है, मुझे जाना पड़ता है, इस तरह की चीज़ें आ रही हैं, I have to. और अगर पास्ट होगा तो क्या आ जाएगा, I had to, मुझे जाना पड़ता था, मुझे स्कूल जाना पड़ता था। और फ्यूचर अगर होगा तो I shall have to go to school, मुझे जाना पड़ेगा, मुझे स्कूल जाना पड़ेगा, डेली स्कूल जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये, या अगर आप विल के साथ लगाना चाहें तो मोहन सोहन यू कुछ भी, तो you will have to obey me, तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी। तो ये एक तरह से उसके ऊपर दबाव भी दिया जा रहा है कि तुम्हें मेरी बात माननी ही होगी, you will have to, उसको फोर्स किया जा रहा है, तुम्हें ये बात माननी ही होगी। He had to obey me, उसे मेरी बात माननी ही थी, ठीक है। तो ऐसे किसी फोर्स में, दबाव में, मजबूरी में, अनिवार्यता में, ऐसे किसी चीज़ के लिए हम यहाँ पे बता रहे हैं कि प्रेजेंट में Has to have to का प्रयोग करेंगे, पास्ट में Had to का प्रयोग करेंगे और फ्यूचर में Will have to या Shall have to का प्रयोग करेंगे। तो ऑल this, अभी जो आज मैंने बताया कि Ought to, ये पहला मैंने बताया, उसके बाद Used to, उसके बाद आपका Need, नीडंट या Dare, Dare not, और फिर has to, have to, had to और will oblique shall have to. ये, ये लास्ट पार्ट है उस Modal Auxiliaries का जिसे मैंने इसके पहले दो वीडियोस में और बताया है। तो मुझे लगता है कि अगर आप इन सभी को एक बार कायदे से पढ़ें, यानी तीनों पार्ट को अगर कायदे से आप स्टडी करते हैं, तो आपको Modal Auxiliaries का एक कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज कैसे क्या करते हैं, भरते हैं, वो सारी जानकारी आपको हो जाएगी। अब इसके बाद एक मैं प्रैक्टिस करा रहा हूँ जिसको कि आप देखिए और उसको करिए, आपको समझ में आ जाएगा। आपके पास देखिए एक प्रैक्टिस है Modal Auxiliaries पे, बेस्ड ऑन Modal Auxiliaries। इसके पहले आपने सारे वीडियोस देख चुके हैं, चुका है, और अब उसके यूजेस हम देखते हैं कि कैसे इसको हम यूज कर सकते हैं बेटर तरीके से, ठीक है, सेंटेंसेस है करके। अभी तक तो एग्जाम्पल के जरिए हमने बताया, यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस हमने दिए और उसको देखते हैं। पहला sentence, you be careful while you stay in Punjab.
मतलब आप पंजाब में रहते हैं, जब रह रहे हैं तो you be careful. तो क्या लग रहा है आपको अभी जो मैंने पढ़ाया, यू आपको होना होता है, you have to be careful, आपको बहुत ही केयरफुल होना होता है जब आप पंजाब में रहते हो या कभी किसी दूसरे स्टेट में रहते हो। तो you will, you have to be careful, ये हमने Have to का प्रयोग किया है। हम चाहें तो दूसरे भी मॉडल का यूज़ कर सकते हैं, हम चाहें तो यहाँ पर शुड का भी यूज़ कर सकते हैं। You should be careful while you stay in Punjab, you must be careful while you stay in Punjab. तो ये हम एक तरह से कह सकते हैं कि यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है, आप सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप वहाँ यूज़ कर सकते हैं। Have to, should या मस्ट, ये तीनों का यूज़ हम कर सकते, तीनों में से किसी का यूज कर सकते हैं। दूसरा है you obey the laws of the country, देश के जो नियम कानून हैं, कायदे कानून हैं, उनका आपको पालन करना चाहिए, करना होता है। तो एक तो आपको Ought to का यूज़ कर सकते हैं, ये एकदम परफेक्ट है, आप Ought to का यूज़ कर सकते हैं, करिए, ठीक है। अगर आपके दिमाग में थोड़ा सा भी इस तरह की चीज़ें हैं कि नहीं हमें दूसरा भी एक ऑप्शन चाहिए, तो मस्ट का प्रयोग करिए। You must obey, आपको ज़रूर ही करना चाहिए। अगर आप रूल का, रूल को फॉलो नहीं करते हैं, देश के लॉज का पालन नहीं करते हैं, तो आपको इसके लिए पनिशमेंट भी मिलता है। और इसीलिए मैंने कहा कि इससे बेहतर यह है कि you ought to obey the laws of the country. आपको ये आपकी नैतिक जिम्मेदारी है, आपकी ये सामाजिक जिम्मेदारी है कि आप जो है देश के कानूनों का पालन करें। तो इस तरह से हम Ought to और मस्ट दोनों का यूज कर सकते हैं। और how you insult मी, आपको समझ में आ रहा है आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरा इंसल्ट करने की, तो हिम्मत करना या ना करना, how dare you, how dare you insult me, यहाँ पे ये होगा। फिर से he smoke when he was college. अब आप देखिए यहाँ पे लिखा when he was in college, जब वो कॉलेज में था तो वो क्या करता था। अब यहाँ पर देखिए पास्ट की कोई हैबिट, पास्ट की कोई रिपीटेड एक्शन बताने के लिए, तो अभी हमने बताया आपको Used to आप यूज कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो पास्ट की हैबिट के लिए वुड का यूज भी कर सकते हैं, W O U L D, would का भी यूज कर सकते हैं। यानी Used to का तो प्रयोग करेंगे ही, कोई दिक्कत नहीं है। अगर याद नहीं आया तो पास्ट के हैबिट के लिए आप वुड का भी प्रयोग आपने पढ़ा है, वुड का प्रयोग हम कर सकते हैं, ठीक है।
तो जब वो कॉलेज में था तो स्मोकिंग क्या करता था, इस चीज़ को बताने के लिए। फिर walk carefully lest you stumble, तो आपको ये देखेंगे कि लेस्ट का यूज आया है। अब कहीं भी अगर आपको इस तरह के सेंटेंसेस आते हैं जिसमें लेस्ट का प्रयोग हुआ है तो आपको बिना हिचकिचाए आपको शुड का प्रयोग आगे कर देना है। Walk carefully lest you stumble, ठीक है। तो लेस्ट और शुड ये इसका कॉम्बिनेशन है, ध्यान रखना है कि लेस्ट के साथ हम शुड का प्रयोग करेंगे। ये आपको no one knew whether he come और नॉट. अब यहाँ पर देखिए कि कम और नॉट, एक तो ये चीज़ है कि ये आपका पास्ट टेंस है, नो वन न्यू, ठीक है। वेदर, ये दूसरा जो आपका क्लॉज है वेदर ही कम और नॉट, तो ये एक्चुअली ये फ्यूचर को यानी पास्ट में फ्यूचर को बताया गया है, ये पास्ट पास्ट टेंस है, तो पास्ट में फ्यूचर को बताने के लिए और ही के साथ यानी he she it they second और थर्ड पर्सन के प्रोनाउन के साथ वुड का, विल नहीं, वुड का प्रयोग करते हैं। आपने ये पढ़ा होगा, विल का पास्ट टेंस के रूप में वुड का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर पास्ट फ्यूचर टेंस को यानी पास्ट में बताने के लिए इस तरह से किया जा रहा है, ठीक है। तो वुड का यूज करेंगे, वुड, और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है कम और नॉट, ठीक है। वन कीप वंस प्रॉमिस, ये तो पता ही है कि किसी भी व्यक्ति को अपने प्रॉमिस को पूरा करना चाहिए, तो सिंपली शुड, आप चाहें तो मस्ट भी लगा सकते हैं, but most appropriate is should, इसलिए कि ये उसकी मर्जी पे भी छोड़ा जा रहा है। आ, मस्ट की मस्ट की तरह से बहुत आ, उसके लिए जवाबदेह नहीं किया जा रहा है, उसको प्रॉमिस, हर एक को अपने प्रॉमिसेस पूरे करने चाहिए। You please give me some money, तो ये you please give me some money यानी ये पोलाइट request है। पोलाइट request के लिए मैंने बताया है कि कुड या वुड का यूज कर सकते हैं, कुड का भी यूज कर सकते हैं, वुड का भी यूज कर सकते हैं, दोनों में किसी का यूज कर सकते हैं और दोनों ही सही है। तो हम वुड का यूज कर रहे हैं या कुड का यूज करें, कोई दिक्कत नहीं है। ये पोलाइट request के लिए हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि कुड या वुड का प्रयोग करें, और ये स्टार्टिंग में ही करते हैं, ठीक है। You inform the police at once, ठीक है। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि inform the police at once, ये करना अत्यंत ज़रूरी काम है, तुरंत करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, मस्ट।
कोई काम अत्यंत आवश्यक है तो उसके लिए मस्ट का यूज किया गया। You must inform the police at once. Should भी लगा सकते हैं, लेकिन मस्ट का यूज ज़्यादा सही रहेगा। फिर she speak French very fluently, she speak French very fluently, बहुत ही फ्लुएंटली वो फ्रेंच बोलती है, बोल सकती है। ये क्या शो कर रहा है? मेंटल एबिलिटी, मेंटल capacity. तो मेंटल एबिलिटी या capacity के लिए या फिजिकल एबिलिटी या capacity के लिए क्या लगाते हैं? कैन का यूज करते हैं। अगर ये प्रेजेंट में है तो कैन का यूज करेंगे। अच्छा, ये कहीं पता नहीं चल रहा है कि ये she can speak French very fluently, यानी वो बोल सकती है या बोलती है, ये प्रेजेंट है। हम पास्ट भी कर सकते हैं, तो पास्ट करेंगे तो कैन की जगह हम बस कुड लगा देंगे तो ये पास्ट की एबिलिटी हो जाएगा, यानी should she could speak French regularly fluently. तो ये दोनों ही सही है। इस सेंटेंस से ये नहीं पता चलता है कि ये पास्ट है कि प्रेजेंट है। तो आप कैन भी लगा सकते हैं अगर आप प्रेजेंट सपोज करते हैं, मानते हैं तो। अगर आपको लगता है कि नहीं ये पास्ट होगा तो कुड लगा सकते हैं। यानी ये कुल मिलाकर एक केवल ध्यान रखना है कि ये एबिलिटी को शो कर रहा है, वेदर पास्ट और प्रेजेंट। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आपको लगता है, पास्ट का लगता है तो कुड लगाइए और प्रेजेंट का लगता है तो कैन लगाइए। तो <clears throat> इस तरह से आपने देखा कि एक एक्सरसाइज करने के लिए हमें सारे <clears throat> rules को फॉलो करना होता है, सारे रूल्स को समझना होता है, और रूल्स को जब इंटीग्रेटेड हम एक जगह तैयार कर लेते हैं, उसके रूल्स को लर्न कर सकते हैं, कर लेते हैं। हमारे वीडियोस आप देखेंगे फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट, तो उसमें रूल्स भी बताए जा रहे हैं, उस रूल्स को लिखवाया भी गया है, उस रूल्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो Modal Auxiliaries से संबंधित जो भी आपकी परेशानी है, जो भी आपके क्वेश्चन है, you can solve, solve it easily. और इस समय जबकि लॉकडाउन चल रहा है तो you have sufficient time to see my videos time and again, बार बार इसे देख सकते हैं। You, uh, stay at home, stay safe and, uh, study my videos and watch, uh, again, again and again to make your point clear. Thank you very much.